नमस्कार दोस्तों, बंगाली मिठाई कोर्स में आज हम सीख रहे हैं ये बढ़िया fruit Indrani. ये घर पर बहुत ही बढ़िया बनती है। इसके लिए हमें चाहिए आधा लीटर दूध। आप कोई सा भी ले सकते हैं। मैंने अभी पैकेट का लिया है, आप गाय का भी ले सकते हैं। और इसे मैंने गैस पर रख दिया है। अब वन फोर्थ स्पून मैंने साइट्रिक एसिड लिया है, उसमें आधा कप गर्म पानी लेकर खट्टा पानी बना लिया है। जिस तरह हमने पिछली वीडियो में सीखा था दूध का छेना बनाना, उसी तरह से मैं बना रही हूँ। आप इसके लिए छेना रेसिपी देख सकते हैं, जिसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। तो ये खट्टा पानी लिया हमने और दूध में डाल दिया है और थोड़ा फिर दूध उठाया और फिर डाला और इस तरह धीरे धीरे हमने दूध को फाड़ लिया है। इसे बड़े इत्मीनान से करें, क्योंकि पूरी मिठाई का रिजल्ट इसी पर टिका रहता है कि हमारी मिठाई कैसी बनेगी। तो आप बड़े ध्यान से और अच्छे से बनाएं। नरम छेना चाहिए हमें यहाँ पर, दानेदार छेना नहीं चाहिए, हमें लच्छेदार छेना चाहिए यहाँ पर। देखिए अब हमारा दूध फट रहा है। अब यहाँ पर हम ये पानी नहीं डालेंगे, खट्टा पानी, और इसे इसी तरह से दो मिनट रखेंगे तो ये पीला पानी ऊपर आ जाएगा और इसे फिर हम अच्छे बढ़िया छान लेते हैं। अब हमारा इतना बच गया है, इसे हटा देंगे और अब हम इसमें एक गिलास ठंडा पानी डाल देंगे तुरंत, ताकि यहाँ पर छेने के का कड़क नहीं होगा और इसे हम एक कपड़े में छान लेंगे। इसे छान लिया हमने और फिर हम एक गिलास पानी डालकर इसे अच्छे से धो लेते हैं, ताकि इसमें जो खटास होगी वो निकल जाएगी। इस तरह से हम धो लेते हैं इसे। अब हम इसे फिर निचोड़ लेंगे, पानी पूरा निकाल लेंगे छेने से दबा के, और एक प्लेट में ले लेते हैं। अब देख रहे हैं ये हमने निचोड़ लिया है। इस पानी को भी आप फेंके नहीं, ये भी बहुत पौष्टिक होता है। इसमें दाल, कढ़ी, आटा गूँथना या कोई भी सूप में इस तरह से यूज़ कर सकते हो आप। और ये हमने देखिए आप कितना बढ़िया हमारा छेना बना है। अब हम इसे मसल लेते हैं। ये देखिए, इसे गरम-गरम में ही मसलना है और इसको शुरुआत में प्रेशर देंगे, हथेली से मसलेंगे और फिर हल्के हाथों से मसलेंगे। पाँच से सात मिनट इसे लगेगा।
और अच्छे से हम मसल लेते हैं। जैसे कि हमने पिछले वीडियो में भी मसला था, आप ये देख रहे हैं, अच्छे से ये क्रीम फॉर्म में आ गया है, मावे जैसा हो गया है। अब ये उठने लगा है, इसका मतलब ये हमारा
छेना तैयार हो गया है। अब हम इसे एक रोल बना लेते हैं और छोटे छोटे पीस निकाल लेंगे उसमें से, करीब 20 से 25 पीस निकले हैं इसमें से और सबको अच्छे से गोल, हल्के हाथों से गोल कर लेंगे। ये देखिए छोटे छोटे से बनाए हैं हमने, हमें छोटा छोटा सा रसगुल्ला चाहिए इसमें, इसलिए हमने बहुत छोटे बॉल्स बनाए हैं, ये फूल के और डबल हो जाएँगे। अब हम एक तपेली में 100 ग्राम शक्कर लेते हैं और साढ़े तीन सौ एम एल पानी लेते हैं और गैस पर रख देंगे। जिस तरह पहले भी हमने चाशनी बनाई है, उसी तरह से हम इसकी चाशनी बना लेंगे और आठ से दस मिनट हम इसे पका लेंगे। अब हम ढक देते हैं और प्लेट पर थोड़ा सा पानी डाल देंगे। हर पाँच सात मिनट में हम इसमें पानी डालेंगे, दो बार हम इसमें पानी डालेंगे और फ्लेम को फुल रखें, हाई फ्लेम पर ही पकेगा ये। ये देखिए छः सात मिनट हमारे हो चुके हैं और ये अच्छे से फूल गया है। अब हम इसे दस मिनट के बाद नीचे उतार लेते हैं और इसमें एक गिलास ठंडा पानी डाल देंगे और अलग रखते हैं। अब मैंने एक पैन में 200 सौ एम एल दूध लिया है और उसमें एक टेबल स्पून शक्कर डाली है और गैस पे रख दिया है। इसका हम रबड़ी बनाएँगे, थोड़ी सी गाढ़ा करेंगे और इसमें एक टीस्पून दूध मसाला डाला। आप केसर भी डाल सकते हो, ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हो। ये हमारे रसगुल्ले ठंडे हो गए हैं और हमारी रबड़ी भी तैयार हो गई है। तो अब ये हमारी रबड़ी गर्म है, इसमें गर्म रबड़ी में ही हम ये रसगुल्लों को निचोड़ लेंगे। पूरी चाशनी हटा देंगे ताकि ये जो हमारी रबड़ी का दूध है ये इसमें अंदर तक सोख कर ले। हमें थोड़ी पतली रबड़ी चाहिए यहाँ पर अभी। और हमने इस तरह से सभी को दबा दबा कर निचोड़ लिया, रस निकाल लिया है और इसमें डाल दिया है। ये देखिए हमारी अंगूरी रसमलाई तैयार है, अंगूरी रबड़ी तैयार है। अब हम दो टेबल स्पून अनार के दाने, दो टेबल स्पून बारीक कटा हुआ एप्पल और दो टेबल स्पून ही मैंने पाइनएप्पल लिया है। ये टीन पाइनएप्पल है और इसको सबको अच्छे से कट कर लिया है। अब एक कुल्हड़ में मैं सर्व कर रही हूँ। तो मैंने कुल्हड़ लिए, कुल्हड़ों को पहले अच्छा धो लिया है गर्म पानी से और इसमें अब मैं ये रसगुल्ला डाल रही हूँ। आप डिस्पोजेबल में भी सर्व कर सकते हैं। अब मैंने थोड़ी गाढ़ी रबड़ी ली है और उसमें एक टीस्पून फिर से दूध मसाला डाल के फिर से रबड़ी तैयार कर ली है और सभी में दो दो चम्मच डाल दिया है। अब हम फ्रूट्स लेंगे और सभी में एक एक चम्मच हम बारीक कटा हुआ ये फ्रूट डाल देते हैं। पहले एप्पल डाल रही हूँ और फिर पाइनएप्पल डाल दिया है और फिर अनार डाल दिया। दोस्तों, ये बहुत ही बढ़िया बनती है और बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे एक बार ज़रूर बनाना, बहुत इजी है। और ये सब हमने फ्रूट्स डाल दिए हैं। अब हम इसके ऊपर एक बार फिर से एक एक चम्मच रबड़ी डाल देंगे। और रबड़ी डालने के बाद फिर से एक एक रसगुल्ला रखेंगे। उसके ऊपर थोड़ी सी बादाम और पिस्ता की कतरन डाल रही हूँ। और फिर मैंने ये पाइनएप्पल क्रश लिया है और ये पाइनएप्पल क्रश से गार्निश कर रही हूँ। इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर है, आप देख सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगी। और ये बहुत ही बढ़िया बनता है, ये साल भर रख सकते हैं हम, जब चाहे जब पाइनएप्पल की जगह हम यूज़ कर सकते हैं इसे। ये मैंने पाइनएप्पल क्रश लिया है और ये इसके ऊपर थोड़ा सा रख दिया है। इस तरह आप आप तैयार कर सकते हैं फ्रूट इंद्राणी घर पर बहुत ही आसानी से, बहुत ही बढ़िया।
दोस्तों, रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।